नमस्कार सातियों जैसा कि आप सभी को मालू हूँ है कि हम लोग इस सभी किला से आपकी UPSC और State PCS Prelims को ध्यार में रखते हुए कवर की जा रहे हैं और अगर आप भी State PCS या Civil Service की तैयारी शुरू कर रहे हैं या करने के बारे में सोच रहे हैं तो मुझे लगता है कि ये सभी किलासें आप लोगों के लिए बहुत ही मात्पूर्ण हो सकते हैं और आपका Base मजबूत बनाएगी और इससे क्या रहेगा कि आप लोगों को Prelims में भी बहुत आसानी होगी और मुख परीक्षा में भी आप लोगों को आसानी होगी तो अभी तक आपने देखा होगा कि हम लोग मगत का उदय देख चुके थे और लाच्ट किलास में हम लोगों को एक और जानकारी देता हूँ आपका UPSC और State PCS Prelims को ध्यान में रखते हुए जितनी भी आपकी क्लासें लिए जाएंगी चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट की हो वो आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है UPSC and State PCS Prelims Special Classes के नाम से इसी में आपको करम से देख सकते हैं ठीक है तो मौर्ग संबराज जी का अगर आप लोग देखें समय देखें तो इसका समय रहता है कप से 323 इसापूर से 185 इसापूर तक यानि कि 323 BC से 185 BC तक अगर इस समय की स्रोध अगर आप जानने की बात करें तो साहितिक स्रोध भी है पुराताद्विक सरोध भी है, विदेसी यात्रियों के विवरण भी है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इस समय जो भासा लिखी जा रही थी उसके बारे उसे हम लोग आज पढ़ भी सकते हैं तो उसके जरिये भी हम लोग इस समय की जानकरी इखटी करते हैं पर पुरातात्विक साक्षों के चाहरें भी हम लोग इस समय की जानकारी इस समय के बारे में पता करते हैं और विदेसी यात्रियों के विवरण भी हैं उनके जरिये भी हम लोग जानकारी खटी करते हैं अगर हम लोग साहिति सरोत में बात करें, तो ब्रहमनग और संस्कित साहित, इसमें पुरान हो गया, विश्णो पुरान, भागबत, मारकंडे, यह आप देखेंगे पुरान, तो आप सबगें पुरान से भी हम लोग मौरसमराज के बारे में बता करते हैं, मालू चलता है, अर देव का कथा सरित सागर इनके लेखा को और इनकी पुस्थके जरूर याद रखेक करिए इनिसी questions पूछ लिता है यह बहुत साहिट बहुत गरंथ है जैसे दीवद्स हो गया महावंस हो गया दिव्याओदान हो गया असोकाओदान हो गया महापरी निब्बान सूथ हो गया मह सबसे पहले आप सभी जानते हैं कि चंदगुप्त के अभिलेकों से भी हम लोग चंदगुप्त के बारे में मौरस अमराज के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं इसमें आप देखेंगे साह, गोरा, गोरकपूर, उत्तरप्रदेश का महाइस्थान, बोगरा, जिला, बंगलादेश में है दोनों से अन भंडारन के संकेद भी मिले हैं कि अन के भंडारन भी होते थे फिर आप सभी जानते हैं कि असोख काली जो अभी लेक रहें, यह कभी कुछ जाना ही रहे हैं, तो इनके बारे में हम लोगस अप साच से शोचे, कि मोर्रस अमराज के बारे में हम लोग मालू करते हैं फिर रुद्द दामन का जुना गड़ाविलेक, आठ सो बरसों का इधियास, असो के विथम बेहद सिलालेक, पासार खंड पर उतकीन, पश्चिम छेत्य में सिचाई का सक्ष, इसी से हम लोग मालू करते हैं, यह आप देखेंगे, लाइब्ज, पिलूटार्ग का भारत बिमर एपी टॉम, एजस्टिन का भारत बावडन, एना विसिस, एरियन द्वारा सिकंदर की योधिका बर्णन इसमें आपको देखने को मिलेगा, जियोग्राफी, इस्ट्रेबो, टॉलमी की है, इनके भी नाम याद रखेगा, ठीक है, फिर आप जिब विदेशी यात्रियों के परवण की बात करें तो सिकंदर के पूर, स्काइलेक्स, दारा, एकस, एनापती, एकमात यही भारत आये था, हैकेटियस, कैसियस, इरानी राजवेत था भारत के बारे में इंडिका लिखी इसने, सिकंदर की समकालीन देखें तो नियारकस, एजलवेडे का प्रमुक, मौर समराज में अगर आप देखें, तो यह मौर समराज है, आप देखें कि यहां तक फैला हुआ था, मौर समराज यहां से लेकर यहां तक, और ऐसा माराज आता ही कि देखें जो असोक समराज, असोक था, इसने भारत के सबसे बड़े समराज पर एक तरह से आप सूचिए सासन किया सबसे बड़ चेत पर हमारे भाद का एक मतेसर आ जा था और असो की बाद देखें असो के तो आप देखेंगे यहां तक मौर समराज रहेगा आरिया ठीक है और आप देखेंगे पैरो पेन, सीडाई, अराकोसी आये, यह आप देखेंगे हैलमंद, फिर आप देखेंगे यह आपका मेट्रासिका, यह आप देखेंगे यह आपका सहवाजगड़ी, लग, लदमान, मानमेहरा, तक्छिला, यह आप देखेंगे बितस्ता, असकिनी, परुष्णा, सतुदी, यह नदिया हो गई, यह आप देखेंगे टोफरा, इंदपरस्त, और कल्मी, ठीके, कल्मी, इंदपरस्त, विराट, यह आप देखेंगे यमना गंगा नदी, चंबल नदी हो गई, यह आपकी, यह कॉसांभी हो गया, कपिल वस्तु, स्तरावस्ती, यह आप देखेंगे नि लोरिया नंदरगर लोरिया अराराज यहीं पाटली पुत्ताप को देखने को मिल जाएगा और बराबर देखने मिल जाएगा सारनाथ देखने को मिल जाएगा इलाबाद कफिल वस्तु देखी लिया यह आप देखेंगे रूपनाथ तामलीपी और यह आप देखेंगे आपक महानदी ये हो गई ठीक है रूपनात होई गया उज्जनी साची विदीशा सौराष्ट ग्रिनार ये सभी नदिया हो गई इन्हें भी याद रखेगा सोफरा ये आप देखें कि तो मिली जोगर कलेंगे कलेंग कछे ते किसना मास्की न तुरंग भग तुंग भद्रा ये और ये देखने को मिलेगा आपको निस्तूर एरागुडी ब्रह्मागेरी ठीक है और नीचे बहुत आएंगे आप लोग तो चौल चौल कावेग कावेरी ये नदी है सनफुद केरलफुद पांड ठीक है ताम पढ़नी है सीलोन ये अरब सागर हो गया ये बंगाल हो गया थीके दो इस्ते खेट में आप देखी कि बिस्तार राय मौर साम राज का आज आप देखते हैं कि भारत यहां तक है समझ रहे हैं लेकिर आप सोचें किस्ते भी कहीं यहां तक भेला हुआ था ए नेपाल आ आप देख रहे हैं इश्ट मंझला देश्त सम्हमरें अंडर में चाइना का कुछ इस साद समझ यहां तक इतने बड़े छेत पर हमारा रहा था, आप सोचे कि आज अखंड भारत जिसे आप लोग कहते हैं, अगर हमारे पास पूरा भारत होता तो इस तरह कि हम लोग भारत के बारे में बात करते हैं, अब जाती की बात करें, तो देखे मौरीयों की जाती को लेकर विवाद, कई लोग इन्हे सूध्ध भी कहते हैं, कई इन्हे चात्रिय कहते हैं, समझे रहे हैं। प्रारक्षक की टीकाकार डुंटी राजने भी चंदगुप्त मौरी को सुद्ध किया है सरवार्थ सिद्ध नामक चत्री राजा की सुनेंदा चत्राणी और मुरा सुद्रा नामक पत्निया थी और जैसे चंदगुप्त मौरी का उत्पन हुआ कई लोग आप देखे को छत्री कहा गया है किस में बॉध्व सह都有 मौरे को छत्री मानता है मौरे को कफिल वस्तू के साक्यों से संबंद मौरी अबंस का माना जाता था और पराग मौरिकद से लेकर गुप्ध काल तक के राजनेति गतिविदियों का आवास करनाने बाले गरंथ आरे मंजू स्री मोल कल्प में भी मौरियों को चत्री बत कहा गया है। और ब्रहमड यही सोचते थे कि छत्री यही होगा, अब देखे अपनी अपनी थियोरी है, आप लोग जरूर याद रखेगा इनके किसने क्या कहा है। राज रोहन 323 से 321 सीसापूर के मद्ध हुआ। और रॉमिला थापर ने चंदगुप्त के राज रोहन की तिथिक 321 सीसापूर को माना है। चंदगुप्त मौर ने नंदबंस का अंत कर मौर सम्मराज की स्थापना की थी और जिसे असोक ने चर्मोत करस पर पहुँचा दिया। नंदों के अत्याचार सासन से देश को मुक्त कर चंदगुप्त मौर ने युनानियों के विदेशी सासन से देश को मुक्त कराया और युनानियों से भारत को मुक्त कराने का कारण चंदगुप्त को भारत का मुक्ती दाता भी कहते हैं। ये आपसे हो सकता है कि वंडे एक्जाम की तयारी आगर आप लोग कर रहे हैं तो पूछ ले आपसे कि भारत का मुक्तिदाता किस राजा को कहते थे किस समराट को कहते थे तो असोग को भारत छोड़ने से पूर सिंद बिद्धिरोहे को देखते हुए सिकंदर ने परश्चमो चेड़ दिया और सिंद और पंजाब पर अधिकार कर लिया और अपने दुतिये दुतिये चर्ण में कस्मीर के परवर्तक नामक राजा की सहायता से धना घनानंद को पराजित कर मगत पर भी अधिकार कर लिया मगत को भी अपने अंडर में ले लिया किसने चंदगुप्त फिर आप देखेंगे सेलुकस सेकंदर की मित्यू के बाद बैविलोन का सासक बनता है, उसने बैक्टिया को जीतते हुए भारत पत 305 इसापूर में आकमण कर दिया, लेकिन चंदगोप्त मौर द्वारा परयाजित हो जाता है, सेलुकस हार जाता है, चंदगोप्त मौर जीत जाता है, दोनों के मद्द संधी होती है, जिसे आप लोग अपी यानस की संधी के राम से जानते हैं, और आप सभी जानते हैं कि दो राजाओं में हो, दो देसों में लड़ाई हो, जब योद्ध अन्थ होता है, तो एक संधी होती है, और जिसमें जो जीतता है, उसे एरिया है राज्यसे, पैर पैनेस द Stalli, का भूल आराकोसिय डिये गए किसे चंद गुप्त मौर को सैलुकस ने अपने पूत्री एथिना हैलन कारणेलिया का भिवावी चंद गुपत से कर दिया सेलुकस ने अपने राजदूत मेगस्थनीज को चंदगुप्त की दर्वार में बेजा था किसे मेगस्थनीज को इंडिका इसी की पुस्तक है और इस पेकार मौर समराज भारती सीमा का अतिक किरमड कर हिंदू को इस परवत पार्सिक समराज की बिज्ञानिक सीमा को इस परस करने लगी एक कई बार पूछ लेता है कि जो मेगस्थनीज था किसका सेलुकस का राजदूत एक किसके दर्वार में आये था चंदगुप्त के मौर के पश्चे में आप देखेंगे अगर पश्चे में भारत में मौर समराज की पुष्टी जूनागर अभी लेक से मिलती है और जैन गरंथों का इनुसा चंदगुप्त अपनी विद्धा वस्था में सिंघासन त्याग कर भदबाहू के साथ सेवर्ड वेल गोला चला गया और जहां आपको देखने को मिलेगा कि चंदगिरी पहाडी पर कायुत सर्ग की द्वारा सलेखना मित्यू को पराफ्थ हो गया यानि कि इनका जैन्दरम इनों ने अपना लिया इनका मतलब है बिन्दु सार आता है फिर इसका समय रहता है 298 से 273 इसापूर तक चंदगुप्त मौर का उत्तरादीकारी बिन्दु सार हुआ और जिसने विसाल मौर समराज को बनाय रखा और बिन्दु सार ब्रहमड धरव मनुवाई था तथा अजीवक संपदाय से अधने प्रभावीत भी था यूनानी लेकों ने बिन्दु सार को अमित चेटस अमित केडीज नाम दिया जिसका संस्केत रूपांतर होता है अमित घात और बहुत गरंतों में बिन्दु सार की अनेक पत्नियों का नाम मिलता है जिसमें असोक दरसनियासे उत्पन हुआ यानि कि जो आप देखते हैं बिंदु सार का पुत्त था न ये दर्स निया उनकी बीवी थी उनसे पैदा हुआ था बिंदु सावार के समय आप देखेंगे तक्चला के दो विद्रो हुए जिसमें पहले का दमन असोक ने और दूसरे का सुसीम ने किया था असोक बिंदु सार के समय अवंती उज्जेन का उपराजा हुआ करता था बिंदु सार के समय होने वाले एक खस और नेपाली विद्रो का दमन भी असोक नहीं किया था बिंदु सार के समय में भारत का युनानियों के साथ मैतिपूर्ण संबंद कायम रहा सीरिया नरेस एंटी याकस फर्ष ने अपने रादू डाई मेकस को विंदू सार के दरवार में भेजा था ठीक है और विंदू सार ने अपने अवंतिम समय में सुसीम के स्थान पर असों को अपना उत्रा दिकारी बनाया और आप सभी जानते हैं कि जो उसके लायक होता है उस मतवेद है असोक की प्यारमिक जीवन को जानने के प्रमुक सिरोथ बौध गरंद और एवं सिंगली अनुसूरतिया हैं असोक बिंदू सार के समय अवंति का उपरा जा था पिता की विमारी के बाद सुन बारे में सुनकर वोई पाटली पुताया और सिंगली अनुसूरतिय कि नुसार असोक ने अपने निन्यारवे भाईयों की हत्या सिंग्यासन प्राप्त करने प्राप्त किया और लेकिन यह कथा प्रमाडिक नहीं है क्योंकि इसका खंडन असोक की पांचवी सिलालेक से होता है इस सिलालेक में उसके जीवित भाईयों की परिपारों का वो लेक मिलता है तो इससे क्या रहता है कि इसे भी नकार दिया जाता है लेकिन एक बात आप लोग याद रखेगा कहते हैं कि आप सोचे कि दो सो उनक्तर इसाफुर में इसका राज जबी से कुगा तो कुछ साल आप कि गद्धी खा ले रहे तो इस समय कुछ तो हुआ होगा इस समय इससे लगा ले लिते हैं कि इनके भाईयों में लड़ाई हो रही थी गद्धी को लेकर असोग की कई पत्निया थी पहली पत्नी विदीसा महादेवी विदीसा की थी और जिन से आप देखते हैं महंद और संगविता का जनम हुआ और असुक कांते में वा कारू वती तिस रक्षेता से हुआ था जिससे तीवर का जनम हुआ था और आप सभी जानते हैं कि राजा महराजा थे बड़े लोग थे दो दो चार चार साहुदी कर सकते थे बहुँ पतनी बाद आवलेखों में किबल कारू वाकी तथा तिवर का उलेख मिलता है राजतरंगी उनकी अनुसार असुक बौध धर्म सुईकार करने से पहले सेव धनव मनवाई था और असुक ने अपने पूरवर्ती सास्कों की भाती भारत के अंदर उग गामीर समराजबादी नीती का पोसक था जबकि बेदेशों के साथ उसने मैत्तिपूर संबंद बनाये रखा हैंसांग और तथा राज्टरंगनी के अनुसार असुक का कस्मीर पर अधिकार था उसने वहां स्री नगर नामक नगर विवश आया बहुत परामपरा के अनुसार नेपाल भी असुक के समराजबे सामिल था जहां उसने ललित पाटन नामक नगर वस आया और असुक के इसका से असोक ने कुछ धम घोस के लिए पेज किया था यानि के कहने का मतलब है कि देखिए जो कलेंग का योद्ध हुआ 261 में आप लोग इसे याद रखिएगा पूछा जा सकता है आपसे तो इसके बाद आप देखिए इसमें जो भैंकर तरास्ती जेली एक तरह से मार काट हुई असोक का मन एक तरह से आप सुचिए दिर्वित हो गया मन बदल गया और उसने योद्ध करना छोड़ दिया और कहते हैं कि ये असोक के मौर समराज की पतन का कारण एक एवी था ठीक है? क्योंकि आप देखिए कि राजा महराजा हैं और आप हातियार उठाना छोड़ने आप लड़ना छोड़ने तो आपके समराज का पतन होना सवभाविक सी बात होती है कलेंग योद्ध की अतरिक्त असोक ने अन कोई योद्ध नहीं किया और उसनी यवन सासकों तथन दच्चर भारत की रज्जों के साथ मैतरीपूर बेभार किया और इससे समराज अनावसक के उद्धों और नर्वसंगार किसे बच गया वो सांती और एंसा की नीती अपनाते हुए भी असोक ने इस बात का ध्यान रखा कि उसकी सांती की नीती को कमजोरी नहीं समझा जाए अता धम विजाए की नीती अपनाते हुए असोक ने समराजी हेतों की कुद तिलाजली नहीं दी और आप देखेंगे बल्कि समराज की सुरक्षा के लिए वह सद्यों तत्पर रहा और कलिंग की जूद्ध की बात करें तो 271 इसापूर में यानि की बीशी में होता है कलेंगने की यूद्ध का विवरण विस्तथ बर्डन आपको असोक की तेरह विसलालेख में मिलता है ये कुश्चन से भी कई बार पूछ लेता है कि असोक के जो कलंग का योद्ध था ये कहां वर्डन मिलता है किस सिलालेक में तेरह विसलालेक में और नंदवंस के पतन के बश्चात कलंग एक सुतंत राज्य बन गया और यह राज्य हांती हो तता हांती दाद के लिए कापी पिसिद्ध था मगत की सुरक्षा उदच्छन भारत से सीधा संपर्ख करने के लिए कलंग विजय जरूरी था और यह भीसर योद्ध था जिसमें लाखों व्यक्ति मारे गया घायल हुए बंदी बनाए गया योद में हुए भीसर रक्तवात को देखकर असोक का हिदय परिवर्तित हो गया और उसने सांती और रहनसा की नीती अपना ली प्रहमिशा के लिए योद करना छोड़ दिया अब बात करते हैं असोक और बहुत धरम की अपने सासन की प्यारंबीक बरसों में असोक ब्रहमर धरम का अनोयाई था राश्तरंगिनी के आधार पर यह कहा जा सकता ही कि वह भगवान सिप का उपासक था अन्य हिंदू सासकों की भाती वह अपने रिक्त समय में विहार यात्राओं को निकलता था जहां मर गया में विसे सुरूची लेता था अपनी पर जाके मनोरंजन ही तूँ वह बिभेन पिकार की गोश्टियों पिती भुजों का भी आयोजन करता था और जिसमें महासाधी बड़े चाओ से खाय जाते थे और इसलिए राज की ए पाक साला में सहस्त पसु पक्षी पिती दिन मारे जाते थे सिंगली अनुसूतियों के अंसाल दीबबन्स और महाबन्स दीबन्स और महाबन्स के अंसार असोक को उसके सासन के चौत्रे वर्स यानि की निग्रोथ नामक साथ बरसी विक्चू ने बौध मत में दिख्चित किया और इसकी बाद आप देखेंगे मौगली पुद्धिस के पिरभाव से हुआ है पूड रूपेन बुद्ध बन गया दिववदान असोक को बौध धरम में दिख्चित करने का सरे उपगुप्त नामक बौध विक्चू को पिदान करता है यानि कि जो दिववदान है न ये कहता है कि बौध धरम को बौध धरम को दिख्चित करने में असोक के बौध धरम को सीचित करने में किसका हाँ था बॉद्ध परंपराओं के विप्रीत उसके बॉद्ध होने का सम्मंद कलिंग यूद्ध से जोडते हैं असो कमने 13 वी सिलालेक में जिसमें कलिंग यूद्ध की घटनाओं का बढ़न करता है या घोशना करता है कि इसके बाद देवताओं का प्रिय धम ही सो उत्साय सो उत्सा संग भेद रोकने का अदेश भी उसने राजा की यह सियस से दिया था और इस समय बहुत संग में कुछ ऐसे आवांचिनी यह तत्त पिरविष्ट हो गए थे जिनसे संगी की विवस्ता गडवड हो रही थी और संगे की करवाही को सुचारू रूप से चलाने के लिए इन त रहता था और जो जिससे पेकार बाहरी व्यक्तियों द्वारा आकरांत होती थी असुक की धम्मे की बात होती रहती है तो असुक विस्त इतिहास में जितना अधिक एक चक्कवरती समराट की रूम में विख्यात नहीं है उससे जानव वह इसलिए पिसिद्ध है कि उसने मान का लियाण की तरब गया इसके लिए उसने जिन से धानतों का विकास और प्यचार किया बे इतिहास में धम्मे के नाम से जाने जाते हैं आज की राजाओं का नहीं है देखिए आप लोग दियान समाच का लियाण की और आज की राजा तो अपना पेट भरना अपने परिवा कानवाई था और बहुत धरम उसका वैक्तिकत धरम था और तदापी जन साधरन के लिए जिस धरम का पिरचार करने के पिचार उसने किया हुआ बहुत धरम से भिन था असोग जिस वातावर्ण में रहा उसे ने उसे सुतंत रूप से विचार करने की सकती थी मौर समराज की स् समांधों में विदेशियों से युनानियों से खासकर। फालसरूप मौर साशकों की मानसिथा कॉट्टर पंथी रोडी बादी नहीं थी। चंदकॉप्त खबेंदू सार असोग सवी धरमिक मामलों में गहरी रोचि भी लेते थे। परन्तु उनके अपने धार्मिक विश्वासकों को जन्ता पर थोपने का प्रयास नहीं करते थे और अंग जिब जैसे नहीं थे कि मुसलिम धर्म आपको मानना ही पड़ेगा, जबनजर्श्ती मानना पड़ेगा दोसरी तरफ असोक ने धम की रूम में एक ऐसा अदर्स जन्ता की सामन रखा जिसे हुआ है साहरस, साहरस और आसानी से गहन कर अपना नेधिक उत्थान कर सके धम में की नीती कर्यानवित करने के पीछे कुछ अनकारन भी थे, एक तरफ नए धर्मों बहुत जैन का प्रभाव बढ़ता जा रहा था, तो दूसरी तरफ बैदिक या ब्रह्मर धर्म में सुधाल लाकर इसे सव ग्रहा बनाने का पिरयास हो रहा था, एस्तितितिति में सा सामाजीक बातावर्ण असांद था, नए पुराने धर्मों के बीच टगरहाट की संभावना से बचने के लिए, सामाजीक एकता को बना रखने के लिए, दोनों धर्मों के बीच का मार्ग निकाल का जनता की कल्यान के लिए असोक ने अपना धम आरम किया, प्रोफिसर रोम बल पर नेंतर रखा जाए, और इस वेवस्था में एक कटना यह थी कि असार तभी समभा होता था जब राजा योग और सक्ति सालियों, कमजोर और आयोग सासक संभराज की सुरक्षा किवल सेना की बल पर नहीं कर सकते थे, संभराज जी की सुरक्षा का दूसरा उपाय था आयों को संगड़ित कर एक सूत में बांद कर मोज समराज को इस्थाहित पिदान करने का प्रयास असोक ने किया, अता धम राजनीती से पेरित था, बाद में मुगल समराथ अकवर ने भी दीन इलाही के द्वारा का यही कार किया, कुछ आदूनिक विद्वान रोमिला था पर कि इस मद से सहमत नहीं है, उनका कहिना है कि बहुत अनुसिरतियां और स्वयम असोक की अविलेक ते रहे उसका हिदय परिवर्तित हो गया था, इस मद को सुईकार करने में अनेक कठनाईया है, कालेंग योद्दी के पश्चात आप देखेंगे, असोक ने बहुत धरम गहन कर लिया और उसके धम का सवरोफ बाद में विक्सित हुआ, अताहन कारणों के अत्रिक्त असोक का धम निश्चेदरोफ से राज़नीती से प्रभावित था, तो एक अहानी भी रहे है, असोक के धम की सवरोफ की बात करें, तो असोक के धम की बास्तविक सवरोफ के कि पुष्टी महाबंस इसे होती है और दीबंस के अमसास तरवन निग्रोध और मोगली पुत्त तेस्थ के प्रभाव में आकर उसने बहुत धरम अपना लिया और कलेंगे उंदी के पूर्वी वह बहुत धरम की प्रभाव में आ चुका था पर उतु विधीवत इस धरम में दीख्षित वह कलेंगे उद्धि के परशाथ ही हुआ और उसके बाद आप देखेंगे बहुत धरम बहुत धरम से प्रभावित होते हुए भी असोख ने जिस नए धरम की कल्पना की हुआ बहुत धरम से बहुत था इसके अतरेक्ट चार आरे सत अच्टांगीक मार्ग या निरवाड की कल्पना नहीं की गए असोक नए धर्म को मानने वालों के लिए भिक्षोक का जीवन बितीत करने या उनके लिए संगी की स्थापना की भी बात नहीं करता अपने धर्म की ब्याक्या असोक स्वयम अपने अविलेकों में करता है असोक का धर्म कोई नया धर्म नहीं था बलकि सभी धर्मों की अच्छी बातों को इसमें सन्हिद किया गया था आप देखिए एक तरह से आप सोची कि विवन्य धर्म है हमारे देश में और आप इन में से अच्छाईयां निकाल के एक नया धर्म बनाते हैं उसे ही धम में कहें दीजए अब आप सोची 30 कि जसे विल लूग ने आप लोग कहते हैं हमारा उधार का धिलाया कई लोग कहते रहते हैं तो आपने दी क्या लोग नें कई देशों का समिधान पड़ा उसमें जो अच्छी बाती थी हमारे लिए उन्हें हम लोगों ने उठा के अपने समीधान में सामवली कर लिया ठीक है तो इसी तरह असोक ने भी किया उसमाई जितने भी धरम थे उनसे अच्छी बाते निकालकर एक नए धरम की बात करिए यह बास्तों में नेतिक नीमों का संग रहे था और यह सर्व साधारन के लिए मालो धरम था असोक स्वयम बहुत धरम को मानने वाला था परंतु उसके अवलेकों में जिस धरम का उलेक मिलता है और जिसका प्रिचाव सुने किया राध्ध्रम भी नहीं था जिसे जवरजश्ती सब पर थोपने का प्रियास किया गया बलकि यह कामना की गई कि उसके उत्तरादिकारी उप्रिज्या सभी स्वयक्षा से इसका पालन करेंगे और वस्तुता धम के द्वारा असोक का उद्देश सहषडूता के आधर पर सामाजी के बेवस्था को बनाए रखना था और उसने किसी नए धरम की स्थापना नहीं की असोक के धरम के दो पहलू थे एक तो बेवारिक और एक सिद्धान थे एक बेवारिक और एक सिद्धानते बेवारिक पहलू को देखें तो दो भागों में भी भप्त किया गया सुईकारात्मक और तथन निसेधात्मक दूसरे तथन साथवी अभी लेखों में सोक स्वयम धम की ब्याक्या करता है धम है साथूता बहुत से अच्छे कल्यान कारी कार करना पाप रहित होना मिर्दूता और दूसरों के पिती बेवहार में मधूरता दया दान सत्त और पवित्ता इसके अत्रिक्त आप देखेंगे धम का पालन करने बालों को जीव भिंसा से बचने, मातापिता की आज्या मानने, गुरू जनों के पिती आदर का भाव पितरसित करने, मित्रों, परिच्चतों और समंधियों, ब्रहमणों तर्था स्तरवणों के पिती दान सीलता के दिखाने एवं उचित बेवार करने और दासों और भित्तों के साथ अनुचित बेवार नहीं करने का भी आज़देश दिया गया इसी पिकार आप देखेंगे अल्फ वै और अल्फ संग्रे तीसरा सिलालीक भी धम है और असोक धम की निस्दात्मग पक्च अर्थात इसकी प्रगती में बाधक तत्तों का भी उल्लेक कलता है पाप आसी नाओ धम की प्रगती को रोकता है ये पाप बेविन पिकार के है जैसे चान्ड निश्ठोरे क्रोध मान और इस्दात तीसरा सित्वलेक में अता धम की प्राप्ती के लिए इस से बचना आवस्तक भी होता है कि रोज से भी बचना आवस्तक होता है किसे से जलना जलन मत हुई येगा। इन गुडों के पालन से ही धम का बास्तिक रूप रात किया ये सकता है। उसने धरम मंगल की सेश्टा और धरम दान की महत्ता स्थापित करने का प्रयास किया। अपने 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 सासनकाल में नियंतर ये है प्रयास किया कि प्रजा के सभी बर्गों और संपदायों के बीच सहमती काधार ढूना जाए। और उसे सामानधार की अनुसार नीती बनाए अपनाई जाए। धरम के प्रचार की बात करें तो असोक ने धरम प्रचार के लिए अनेक महत्तुन उपाय भी किया। असोक ने धरम प्रचार के लिए जो कार किये उनकी जानकारी मिलती है। और इनमें जनसाधन के अतरिक्त आप देखेंगे राज करमचारियों की को भी धम सम्मंदी निर्देश दिये गया। उसने पुरसों, राजुकों को धम सम्मंदी निर्देश दिये तथा युकतों, राजुकों और प्रादिशिकों को आदिश दिया विपिती पांच बरसों पर धारम वानुल सासन के लिए निकले धम के प्रिचाल के लिए असोक का सबसे महत्पून कार था कि धम महापात्रों की नियुक्ति, अपने सासन काल के 14 वे वर्स में असोक ने इनकी नियुक्ति की थी, इनका कार समाज के सभी वर्वों और संपदायों के बीच, देश, सीबान तथा विदेश में प्रिजा की कल्यान का, कल्यान तथा सुक एवं धम की अभी विद्धी करना, इसके कुछ है बौधी संग का कार देखते थे, इसमें कुछ है, बौधी संग का कार भी देखते थे, और कुछ आप देखेंगे अभी विद्धी करना था, और इसमें कुछ ब्रमडों, अजीबकों और निरगरंतों और अन्न समपदायों का था, एधरम के पालन के अतरिक्त लोगों में दान से इलता बड़ाने, अपराधियों का दंड कम करवाने, लोगों की अन्याय से रक्षा करने का कारवी करते थे। द्राग्या, राजमहल या पाठली पुत नगर तक ही सिमित थी। असोक ने हिंसा बूर्ण सामाजी कुछ सवहों पर भी पिती बंद लगा दिया। बहुत गया लुमिनी, निगाली, सागर, इत्यादी की यात्रा हैं भी कि इन कारियों से जहां एक तरफ धम का प्रेचार हुआ हैं वहीं पिसासन का इस्थानी या दिकारियों पर नियंतन भी स्थापित हुआ। धम यात्रा के अउसर पा असोक दान भी देता था वध ब्रह्माडों सरमेणों इत्यादी को जिसमें धरम की पिचार में विद्धी वी असोक ने धरम पिचार के लिए भारत में विन भागों विदेशों में पिचार मिसन भी बेजे। चोल, पांडो, सतियपूत, केरलपूत, कस्मीर, गंधार, महीस, मंडल, आपर अंतक महराष्ट, वनवासी के अतरिक प्राचार मिसन के पश्चिम, यवन सासकों, सीरिया मिसर, मकदूनिया, साइरिन, एपीरस के पास, खोतान, मदेशिया, सिंगल दूइप, सिरी लंका, सु वाइड भूमी, सुमात्रा भी भेजे गए, इन सभी मिसनों में सबसे महत्पूर्ण था, उसके अपने पुत्त, महंद और पुत्री, संगिमितागों, स्री लंका भेजा था, उसने, पिचार के लिए, बौध साहत से जात होता ही, कि तिती ये बौध संगिती की समाक्ती के गश्चात असुक ने बिबन चित्रों में धरम पिचारक भी भेजे थे, इसमें निमलेखित का उलेक मिलता है, इन्हें भी याद रखिएगा आप लोग, ये आपके धरम पिचारक हो गया, वो देश हो गया, महंद और संगिमिता को इसने स्री लंका भी जाता, मज्यान ति इसने हमाले पिच्छित में, और सुरोन और उत्रा को इसने सवड भूमी में भी जाता, अगर अब हम लोग बात करें असुक की, किसके, असुक के समराज की सीमा की, तो काफी फैला हुआ था, इसमें कोई दोराय नहीं होनी चाहिए, क्या नहीं होनी चाहिए, दोराय नहीं और कलिंग विजय की अतरिक्त, अनकिसी सेने का वियान में भाग नहीं लिया, तदापी उसके अविलेकों, अविलेकों के विबरन और उसके प्राप्ती इस्थान के आधार पर यह निश्चेत तोर पर कहा जा सकता है, कि उसके समराज की सीमा अतिधिक बिस्तत थी, यानि क अधिक फैला हुआ था उसका समराज, और इनमेंसे अधिकान शेत उसे विरासत में मिले थे, समराज की अंतरकत आने वाले कुछ चेत असोक के सीधे नेतर में थे, और तो कुछ उस सिर्फ उसके प्रभाव चेत में थे, अविलेक में जिन विदेसी सासकों का उलेक मिलता उसके सास समराज के असोक के मैतरीपूर संबंध थे, और असोक ने अपने अविलेकों में स्वेम ही कहा है, कहता है कि मगत पाटिलिपूत खलतिक परवत बरावार की पहाडियां गया के नजदीक, कौसामवी लुम्बनी गराम कलिंग, तोसली, समापा, खेंपिंगल, या आलवी, सोबडगिरी, इसला, उज्जैनी और तक्चला उसकी समराज के अंदर गत थे, तक्चला से आंगे उत्तर पश्चम के मैं असोक के अविलेक, सहवाजगडी, पेसाबर पाकिस्तान, मानसेरा या मानसेरा, हजारा पाकिस्तान, कंधार या कंधार ये लंगान, अ असोक की सीमा हिंदू को स्परवत तक पहली हुई थी, पूर में बंगाल तक असोक का समराज विस्तत था, माहिस्तान से लेका प्राप्त, माहिस्तान से प्राप्त अविलेक और बहुत गरंत, महावंस इसकी पुष्टी करते हैं, बहुत परंपराओं के अनुसारा असोक मह सेंद और संग्मिता को बिदा करने तामलीपी तक स्वेंग भी गया था, जब से लिलंका भेज रहा था, हैंसांग दावा करता है कि उसने कर्ण सुबर्ण, पश्यमंगाल, सम्तट, पुरिवी बंगाल, पुर्णर वर्धन, उत्री बंगाल में असोक द्वारा निर्वित इस्तूपों को देखा है, चीने यातरी हैंसांग के विबरणों के अधार पर यह अनुमान लगाया जाता है, कि कामरुक साम संभवत आसोक की राजी के बाहर था, यहां से कोई अबलेक नहीं मिला है, हैंसांग भी किसी इसमार का उलेक नहीं करता है, तो आप सोची कि उसक सिलालेक जहां मिले, या विबरण जहां तक दिया गया, वहीं तक आप देखे कि क्या बोल देते हैं कि असोक का समराज यहां तक रहा होगा, अब वो जहां सिलालेक नहीं मिले, या कहीं उलेक नहीं मिला, मान लिया का कि यह बाहर रहा हो गया, उरीसा और गंजाम से लेकर, पश्चिम में सौराष्ट और महराष्ट तक असुक का राजविस्तित था असुक की अविलेक धोली, जुगर, उडीसा, जुनागर, सौराष्ट, सौपारा, भुई गरा, महराष्ट से सिप्राप्त हुए दच्छण भी अरेक स्थानों से असो के अभिलेक भी मिले हैं क्या मिले हैं? असो के अभिलेक भी मिले हैं और ये स्थान है एहरा गुडी, राजुल, मंद, मंदगिरी, आंध्यपितेश में, ब्रहमागिरी, सिद्धपोर, मस्की, जटिंग, रामेसुर, करनाटक में सुधू दच्छन के राज़ चोल, चेर पांडा और केरल के राज़ों का भी उल्लेक, सीमाबर्ती राज़ों के रहे में अविलेखों में हुआ है और इस से अंदाज लगाता है कि राज असोक की सीमा के बाहर थे ये सभी राज़ और असोग के अवलेखों से इस पश्टर हो जाता है कि सुध दच्छनों और आसाम की अतरिक समस्थ भारत पर असोग का ही अधिकार था अवलेक में समराज के इंतगत रहने वाले अनिक जातियों जनपदों के नामों का उलेक किया गया है पाँचवे और तेरह वे में इन जातियों में यमन, कम्रोज, गंधाल, रेत्विक, भोज, पितिनिक, आंद्र, पुलिंद, इतियादी प्रमुखें इतियास का रेप्सन इन जातियों जनपदों को समराज के बाहर मानते हैं परुंतु प्रोफेसर राम राय चौधरी के अनुसार इसके साथ सुतंत सीमावर्ती राज्यों या विजित और अंतर विजितों के वीज के दर्जा पुराप्त राज्यों के समान बेवार किया जाता था असुक ने इन पिदेसों में धरम महामात्रों की न्यूकति की हुई थी अटवी राजी की भी चेतावनी दे गई थी अटवी राज को भी कि इससे अनुमा लगा जा सकता है कि समराज के बाहर रहते हुए भी इन पर असुक का प्रभाव था इस पेकार तेरह भी सलालेक में और एफपीरस का राजा था अलेकजेंडर ये सासक निश्चित तोर पर असुक के प्रभावचित से बाहर थे असुक के साथ इनके मैतरी पूर्ट संबंध थे मिद्धता पूर्ट असुक की अविलेक देख लीजे असुक पहला येसा समराठ था जिसने अविलेकों के माध असुक को यह पेड़ा हकमनी सासक दारापश्ट से मिली थी ये सभी अविलेकों को लिखवाने की प्राचिन पाठन ने अविलेक असुक के हैं और इन अविलेकों की स्थापना धार्मिक इस्थानों ब्यापारिक मारगों खानों की महत्ता को द्यान में रखते हुए किया अविलेकों से उसके समराज की सीमा निरधारित होती है और इससे उसके ब्यक्तियत जीवन राजनतिक किरिया कलाब धार में एक अभी रुचियों की भी जानकारी मिलती है और आप देखेंगे असुक के इस्थम अविलेक को सरवपितम 1850 में टी फैंथ लर्ने खो जाता एक अभी जा सकता है कि अभी असुक के अविलेकों को सरवपितम किसने खो जाता कब खो जाता तो यह बात है आप देखेंगे अठारे सो कब की 1750 की 1750 की टी फैंत लर्ने खो जाता दिल्ली मेरत खा सबसे पहले और अगर आप से पूचे कि असुक के दिल्ली टोपरा इस्थम अबलेक को पढ़ने में सफलता सबसे पहले किसने पराप्त की थी और कब की थी तो 1837 में जैम्स-प्रैंसेप ने टीक है और जैम्स-प्रैंसेप ने अबलेकों में प्रिये दर्षी सब्द का तदात में स्रीलंका नरिस्तिस से स्थापित किया, जबकि टर्नर महुदा ने पिरिये दर्सी की सामान समेता असोख से स्थापित की, असोख की अबलेक प्राक्तिक भासा में अर्मायक ग्रेक खरोष्टी और ब्रह्मी लिपियों में उतकीन किये गए हैं, ये लिखे गए हैं अब सिलालेख देख लिए असो के सिलालेखों में सासन पिसासन एवं नैतिकता से सम्मंधित विस्यों का उलेख मिलता है और सिलालेख में 14 विभिन लेखों का एक समूव है जो 8 विन विन इस थानों से पराप्त हुए है यह आप देखे बेहद सिलालेख इसमें पहला है इसम पहले सिलालेक में, ठीक है? फिर आप देखेंगे कि पहले सिलालेक में क्या हुआ, इस तरह की घटना है, क्या इसमें कहा गया है, इन सभी को याद रखें, इन से questions कई बार कूछ लेता है, आपका prelims में भी आ जाता है, दूसरे में आप देखेंगे समाज कल्यान से समदीत कार परज करना, धन बचाना की बात की गई है, चौतरा देखेंगे तो इसमें धरमानो सासन की ही सेष्ट धरम है, पाच में देखेंगे तो पहली बार सासन के दसवे बरस में धम महामात्रों की नियुकती की गई, छटे में आप देखेंगे धम महामात्रों के लिए आदेश, दूसरे भाग में सजग एवं सक्रीय पिसासन एवं सोचारू ब्यापार की बात की गई है। पर धम विजय की बात की गई है। तेरे वे में देखें कलेंग यूद का बर्डन, चोल, पांड़ो, सत्तियत पुद्ध, केरल पुद्ध, तामपरडी का विजय विदेशी राज्यों का उलेक किया गया है। फिर आप देखेंगे लगू सिलालेक हैं। लगू सिलालेक में अ चैतूर एबं उद्ध, गोलन, गोलम ये बैलारी जिला करनाटक में ही देखने को मिलेगा, गुर्जरा ये दतिया जिला मद्धिदेश में हैं। देखने को मिलेगा। और मुझे लगता है कि आप लोग उने दतिया बाला देखा हो तो आप लोग बताईए। और इस तरह क इस तरह सिक जो भी इतियासिक जगें हैं, वहाँ जाना चाहिए। और जब भी आप लोग जाएं तो उसके बारे में एक सामण जानकारी ले के जाएं। फिर वहाँ देखें कि ये हकीकत में ऐसा है। तो इससे क्या होगा कि इतियास भी आपका कबर होगा। और बहुत कु को समराट असोक ने अवने अभी सेख के 26 विवस उतकीड करवाया था। और जो साथ विभिन लेकों का एक समुह है और छै विभिन इस्थानों से पराप्त हुआ है। जिसमें केबल दिल्ली टोपरा इस्थम लेक में ही सातों समुह उतकीड मिलेंगे। फिर आप राश्तंत का समर्थक रहा है। कोटिल राश्तंत का समर्थक था। राजी की सपतांग विचारधारा में उसका विश्वास था जिसमें आमात दुर्ग को सैनाब मित्त, राजा और जनपत आते थे। राजा को राजी का सिर्फ आमात को या मंत्री को आखें, मित्ते को कान, कोस को मुक, सैनाक को मस्तिस्क, दुर्ग को बाहें और जनपत को राज्य की जंगाएं माना गया है इसमें कौटिल ने अपने सप्तांग विचार धारम में राज्याब को सरवोच माना है सिध्धान्तिक रूप से यगभी चंदगुप्त का पिसासन निरंकुस था लेकिन बेवहार में वह लोकतांत्रिक था मौर पिसासन में राजा की साहता के लिए एक केंद्री अधिकारी इतन्त था और जिसे तीन सेडियों में बाटा गया था पिथम सेडिय के अमात को मंत्रीगर कहा जाता था जिसमें 48,000 पन बारसिक बेतन मिलता था और पिरांतों के कुमारों के अधीन महामात रहते थे जैसे तोसली का महामात समापा, पाटली पोत्तिका कोसमी में तथा सुवडगिरी का इर सिला में लेकिन मद्ध देश के चक पर किसी कुमार की नियुक्ती नहीं की जाती थी तथा कौसामी का महामात सीधे समराट की नियंतर में होता था उज्जैनी की अधीन सौराष्ट परांद एक पेथक देश था वो जहां का सासक राष्टी ये कहलाता था मैगस्तिनी ने जिले या मार्क के अधिकारियों को एगोनो मई तथा नगर की अधिकारियों को अरश्टो नौमोई कहा और गाउं की पिसासनिक सहायकों को उपवास कहा जाता था और प्रांत मंडलों में भी भागत थे और जिसका अधिकारी प्रिदिष्ठा कहलाता था और मंडल के नीचे आहार या भिसे उसके नीचे आप देखेंगे स्थानी दुरुणमोक, खारविट और संगरहन तथा ग्राम हुआ करता था इस्थानिक ग्रामों से भूराजिस इसे भी फिरोष्ट उकलक ने मेरट से दिल्ली मंगवाए था लूहिया नंदंगर उत्री बिहार की चंपवर्ण जिले में मयूर का चित इस पर उतकीन है लोरिया अररर राज चंपारन जिला में बिहार गरुण का चित इस पर उतकीन आपको देखने को मिलेगा रामपुर का लगूर चोलक लेका चंपवर्णोद को कि अरत सास्त में 18 3 convert का वोई हुनले किया है इसमें आप देखेंगे पिधान मंत्री और पुरोहित के बारे में बात की गई है। इसमें आप देखेंगे पिधान मंत्री और पुरोहित के बात की गई है। पिधान अधिकारी होता था। अगर अध्यक्ष की बात करें हम लोग तो अर्थसास के अध्यक्ष पिरकार अध्याय में 26 अध्यक्षों का उलेक मिलता है। अध्यक्ष होते थे और मंत्रीयों की निरिक्षन में काम करते थे। अकराद ध्यक्ष एक खान बिभाक का अध्यक्ष होता था। हर टक साल सवर्डिक नामक अधिकारी के धीन होते थे, मुद्रार अध्यक्ष ए पासपोर्ट बिभाग का अध्यक्ष होता था, नवाध ध्यक्ष ए जहाज रानी बिभाग का अध्यक्ष होता था, पतना ध्यक्ष बंदरगाहों का अध्यक्ष होता था, संस्था ध्यक्ष ब नियाय एवं दंड विवस्था इस समय नियाय की वो दंड विवस्था की क्या था इस तरह का यह पी नियालय विवस्था का भी पिधान राजा ही होता था और राज जी की तरफ से अनेक नियालय भी स्थाबित किये गए थे सबसे नीचे अगर आप लोग देखें तो सबसे न ग्राम नियालय हुआ अगरते थे चोटे चोटे मोटे जो जगडे होते थे ना इनने निचले इस तर पर ही निप्टाने और आप राधियों को दंडित करने की विवस्था होती थी जैसे आज कल आप लोग देखते हैं ग्याराम नियालय या पर आप देखी जला नियालय इस सबसे उपर केंद्रिय नियालय था यह दो पेकार का होता था धरम इस्तरिये इस्तिये और कंटक सोधन धरम इस्तरिये इस्तिये नियालय दिवानी मामलों की सुनवाई करते थे और कंटक सोधन फौदारी मामलों की परंतु दोनों नियालयों के सवरोग की विवाजक रेख कर परणाली टेक्स से सिस्टम कैसा था इस समय मौरियों के समय राजी की उद्देश को पूरा करने हो पिसासन एवं सेना का खर्च जोटाने के लिए मौर सासकों को उन्हें विस्तत राजिस परणाली की विवस्ता की थी आज भी तो आप देखिए आपकी सरकार कहां से चलते और बड़े से बड़े आदमी सब कोई टेक्स देता है इंडारिक टेक्स तो देते हो न आप लोग आप लोग कभी बिस्केट खरीदने जाते होगे सकर, गोड, साहुन ये तो सब खरीदते होगे माचिस का खरीदते हो उस पर आप देखिए गया आप लोग इंडारिक टेक से देते हैं, ठीक है? और वस्तुता समस्त महुर पिसासन का संगठन इसी उद्देश से किया गया था और राज्य पिदेख सम्हाँ उपाय से उचित और अनुचित अधिक से अधिक धन संग्रहे कर सके अर्ध सास्त में भिहन सरोतों का उलिक किया गया है जिसमें राज्य को अगर देखने तो आप देखेंगे इसमें अनुसार राज्यकों मुकता दरुग, राष्ट, खनी, सेतु, बन, बरज और वर्डिक पत सी आय पराप्त होती थी, टेक्स पराप्त होता था, पैसा पराप्त होता था, दरुग से अनिक पकार के करोगा है जाते थे जैसे चुंग बंदर गाहों सडकों चाराहों इत्याजी से आमननी होती थी खनीष पदार्थों एवं उनके कारखानों से प्राप्थ होने वाली आय को सेतु कहा जाता था और बंज से भी विभिन पिकार की आमनियां आमनियां होती थी और आप देखेंगे ब्रज के अंतरकत मवेशियों से आयप्राप्त होती थी वनिक पत इस्थल एबं जलमार्प से भी राज्य को विभन पिकार की आयप्राप्त होती थी पितेक विभाग से ओगाहे जाने वाले करों की मात्रा अनिश्चित रहती थी और परन्तु विपत्ती के समय राज्य ने बढ़ा भी सकता था तटकर विक्र प्राप्त राजस का एक भाग राज परिवार और राज करमचारियों पर खर्च होता था इसके अतरिक्त आप देखेंगे जनहित के कारियों सिचाही सडकों की विवस्था इत्यादी पर भी खर्च होता था आज भी आप देखते हैं सडकों पर होता है या नहीं होता है राज बेगार भी लेता था राजस विवस्था का पिधान समाहरता था और आप देखेंगे विभिन अध्यक्चों पाध्यक्चों गौप इत्यादी की मदद से करोगा है जाता था लिया जाता था एक खटा किया सन्नी धादा राजकुसी कोस की देखवाल करता था और राज जी के आर्थिक खेतों को सुरक्षेद आर्थिक खेतों को छती पहुंचाने वालाओं के लिए कड़े डंड की विवस्ता की गई थी फिर नगर पिसासन आता है इस समय नगर पिसासन किस तरह का था तो मौर की स्तापना तक भारत में अनेक नगरों की स्तापना हो चुकी थी घड़ापा की नगरों की पतन के पश्चात आप देखेंगे अनेक आर्थिक, समाजिक और राजनितिक कार्णों से छटी सतापदी इसापूर में पुनहान नगरों का उदाए हुआ और इसे नगरी करण का अध्यक्च और और पिरमोख या नगर बिवहारिक कहा जाता था जिसके पिरमोख कार थे आग से नगरों की सुरक्षा बिवस्था करना नगर की स्वक्षता को मुनाय रखना रात्री में नगर आगमान को नियंदित करना और आप सभी जानते हैं कि देखिए अभी भी तो अगर नगर निगम नगर पंचयत आप लोग सुनते रहते हैं या निगरखों के नगरख के कारेओं का कारेओं पर समाहरता का नियंतन होता था कॉटिल के अनुसार पूरा नगर चार बार्डों में विभाजित था पैतेग बार में एक-एक स्थान की नियुक्ति की जाती जो नांगरक एबं गोप के मद्द मद्वर्ती भूमी का अदा करता था, गोप नगर का जनगरन आधिकारी होता था, जो पितेक घर के सदस्थों के जनम मित्यू का लेखा जोखा रखता था, और पितेक बाहरी व्यक्ति जो इस नगर में पिरवेश करता था, उसे गोप को जो आप समझे कितनी अच्छी नगर पिसासन बेवस्ता है, कि अगर किसी सहर में कोई रहने आ रहा है तो उसका भी लेखा जुखा रहता था, कितने लोग हैं, कितने किस घर में में मेंबर हैं, सब के बारे में जानिकारी रहती थी, मैगस्थनीज ने पाटलीपुत की नग या कलापों पर नियंतर रखती थी, सारवजिनिक भावनों और सडकों का निर्माड इसी सम्ती के द्वारा करवाया जाता था, दुतिये सम्ती में देखें तो यह विदेसियों को भोजन, आवाज, चिकिस्सा और दाय संसकार का व्यापक प्रवंधन करती थी, तुतिये सम अगर आपको मालू हैं कि आपके परिवार में इतने मेंबर हैं, तो मुझे लगता है कि आप लोग परिवार का प्रवंधर बहतर तरीके से कर पाएंगे, किसे की जरूरत है, कौन की सिस्तिती में है, समझ रहें आप लोग, तो इनी उद्देशों से आप देखें कि एक तर आप ने धारीत करना होता था, पंचम समती या उत्पादिक बस्तुओं में मिलावट और विक्राई की देखभाल करती थी, छटी समती आप देखें कि या विक्राई करका ब्यापक निरिक्छंट करती थी, और तथा बैची की बस्तुओं के पर मूल का दस्वा भाग बसू करती थी, कोटल भी नगर पिसासन का उलेक करता था, और यहाग फिवा बोड और नगर समतीओं का उलेक नहीं करता, तदा पि अनेक ऐसे पतादिकारियों का उलेक करता है, जो मेगस्थनीज द्वारा वर्डित कार करते थे, कोटल के पन्याद ध्यक्च, संस्थाद ध्यक् करते थे, जो मेगस्थनीज के पहली दूसर, चौतरी और पांचमी सम्तीव के सदस करते थे, फिर आप देखेंगे सामाजिक बिन्यास किस तरह से थी, सामाजिक विवस्था, तो मेगस्थनीज के अनुसार भारती है, समाज विवसाय एबं आर्थिक आधार पर साथ बर्ग आते थे, यानि कि कहने का मतलब है, आप सोची कि किलियर इनके काम थे, आप सोची कि इनमें एक जाती का, आप सोच रहे कि अंतर जाती विवाय भी नहीं हो सकते थे, आप सोची कि जिसका काम जो है, तो उसी का वही काम करेगा, अब नाई का बाल काटना है, तो नाई का बा हुई थी पसू चालक ना तो गाओं में रहते थे ना ही नगर में वरन यह डेरा बनाकर चारा गाओं में पसूओं को चराते थे मंतरी की संख्या समाज में सबसे कम थी यह लेकिन समाज एवं पिसासन में इनका सरवादीक पिरभा हो था अगर मैगस्तनीज के अनुपसा जात आया हुआ है कि इतने जातियों में बटे हुए थे अगर आप कोटल की बात करें तो कोटल ने अपने अरत सास्त में 15 विकार के वर्ण संसकार की जातियों का उलेक किया है और अरत सास्त में परंपरागत रूप से चार वर्ण का उलेक मिलता है जिसमें सामोहिक रूप से आ आरजनता कहा जाता था और आरजनता की बाहर की लोग मलिक समझे जाते थे, आरजनता की लोगों को कभी भी दास नहीं बनाया जाता था, अन्न था जुर्मानी की रूम में बारेपंड अधा करना पड़ता था, मौरकाल में आप देखेंगे सूद्रों की इस्तिती में सुधा रूप से सूद्ध इस धर्मा कहा लेकिन चंडाल सौ पाकु को इस से अलग रखा चंडालों के अतरिक्त बहुत सी पेसे बर जातियां मिलती हैं कोटल ने बेवसाय के अधर पर बर्गी के इन जातियों कुस सूद्ध बर्ण के समगा कक्च मानती हुए आर जंता कांग भी बत हरी था और बड़ वेवस्ता की रक्षा करना राजा का प्रिमों करतब भी मिलाना जाता था समाज में अभी ब्रह्मणों का इस्थान सरवुज था एक तरह से आप देखी कि सबसे पहले आपकी प्रोहित हो जाते थे ब्रह्मण हो जाते थे उसके बाद आप देखें छत्री हो जाते थे चत्री आप समझते थे राजा और इन्हें एक तरह से आप देखी यग का यग इस तरह के काम जो भी रहते थे यह आपके पुरोहिद ब्रहमण ही करते थे और विस समाज में बहुत धिक धार्मिक नेता भी थे पुरोहिद तथा सिक्छक की रूम में राजा की मंत विवस्था की नीमों का पालन का ठोड़ता से होता था पिथम तीन वर्णों का दोज की सैनी में रखा जाता था और सामोई की रूप से यह इसे सदिका पराप्त भर्ग था खान पान विवाय समंधी नियम बढ़ विस्था की अनुकूल ही निर्धारित किये जाते थे आसर अंदगुप्त मौर को और कोटिल लाब्दी की ब्रहमड माल लिया जाता है मौरकाल में इस्तिरियों की स्तिति यगिपी कानूनी रूप से थुद्रण और उन पर अनेक पावंदियां भी लगा दी गई थी यानि कि आप कह सकते हैं कि इस्तिरियों की स्तिति इस समय गर रह रहे और पुरसों के लिए 16 साल रखी गई थी आज की समय में आप देखिए अठारे थी और 21 लड़कों के लिए और लड़कियों के लिए अठारे लेकिन अब बढ़ा के 20 करनी की बात की गई आपकी सरकार के द्वारा परामपरागत आठ विकार के विवाहों का उलेक भी म रखते थे साथ ही आप देखेंगे इस्त्री ओपर उस दोनों को तलाग का अधिकार भी होता था मौरकाल में बिदभाओं किस्ति थी अच्छी थी बेसोतंता पूर्वक जीवन यापन भी करते थी उचबरक की संपन बिदभाओं को आद बिदभा मध्यम बर्गियों को चं अनिसकर्सनी सब्दे से भी संबोधित किया गया है जो इस्तिरियों की स्तिती में आई गिरावट को दर साता है मौरकाल में आप देखेंगे राज की ये सेवाएं सेवार्थ दासियों का एक बर होता था जिनें गडिका कहा जाता था और 24,000 पन राज्य को अधा करने पर ग आनुनी मानता पिदान प्राप्ति थी अर्था दास की गिंती बैक्ति का संपत्ति की रूमें की जाती थी कोटे लेकिए दास कल्प नामक अध्याय में नो पेकार के दासों का भी उल्लेक मिलता है यानि कि आप देखें दूसरे का एक तरह से गुलाम ही समझे लिजे ने ठ भरम सास्त अरत राजजीती सिक्षा के पिरमोग पार्ट करम थे और इसकाल में तक्षिला हो उज्जैनी हो बराड़सी हो सिक्षा के पिरमोग केंद माने जाते थे अब सोचिए तक्षिला उज्जैनी बरानस और जिसमें बरानस संगीत सिक्षा के लिए छित में काफी पि केल कर Facebook WhatsApp चला के करते रहते हैं तो आप समय सकते हैं कि उस समय इस तरह का मनूरंजन उनके करने का साधन होते थे और इस काल में मनूरंजन की द्वारा अजीब का चलाने का साक्षी भी मिलता है मौर काल में प्रेक्षा ग्रय बहुत लोग प्रिय था पुरोष और इस्तरियों की अलगलग प्रिक्षाएं ओती थी जरपर नाटक करने वालों को रंगोप जीब जीवनी कहा जाता था इस काल में लोग सुन्दा रंगीन वस्त और उची एडी के जूते पहनते थे आवुसर इस्तरियों पुरुस दोनों अगर मौरियों की आर्थिक बस्तरिक बात करें आर्थिक बिर्णियास की तो मौरिक आल में आप देखें कि किरसी मुख बयुसाय एवं किरसकों की दसा उन्नत थी ओभूराजस राजी की आया का मुख सुरोत था यानि की भूमी से लेना टेक्स ठीक है मौर कालीन आर्थिक जीबन का अधार वारता अर्थात किरसी पसुपालन ब्यापार था एतीन पिरमोग थे अधविवस्था के उस समय कि आपके ये एक तरह से रीड की हड़ी थे मौर समराज की सुरक्षा वो इस्थाहित के लिए मौरियों ने मिसरित अर्दुरस्था अपनाई जिसके अंतरगित किरसी ब्यापार वडिजी की प्रगिती हुई जिसके कारण मौर यूग की आल्थिक संपनता बढ़ी इस काल में दो पिकार की भूमियों को अभी अस्थित मिलता है जिसमें बर्सा पर आधारित भूमी को देव मातरक सिचाही के किंतिम सादनों पर आधारित भूमी को आधेव मातरक कहा जाता था मौर गाल में आप देखेंगे तो भूमी अतिन्त उपजाओ थी इस टेवों के अनुसार गर हम लोग इनकी बात माने तो मौर युगीन भूमी बहुत उपजाओ थी जिस पर भारतिय धान, गेहों, जो साक सबजी का उतपादन करते थी कोटल ने अपने अरतिस सास्त पे किरसी से समंदी सभी किरियाओं का विसत बरण भी किया हुए केसी राच्किये संरक्षर में विविन राच्किये फार्मों में सीता देक्ष की द्वारा कराई जाती थी मैगस्तनीज ने कहा है कि भूमी का अधिकां स्वाक सिचाई युक्त था और इसमें आप देखेंगे उसमें बर्स में दो फसले होती थी और आप सभी जानते कि हमारे देश में भी आप देखिए अगर पानी की विवस्ता है तो आप आसानी से दो फसलें अपनी खेती पर कर पाते हैं किरसक योद्ध किरसक योद्ध इवं पिसासनिक पिसासनिक कारियों से मुक्त होते थे और ताकि भी अपना समस्त ध्यान किसी कारियों पद देश सकें और मेगस्तनीच के अमसा भारत में कभी भी अकाल नहीं पड़ा और अरत सास्त में बर्स में बोई जाने वाली तीन पेकार की फसलों का उलेख मिलता है जब कि चावल को सरफ उतकिष्ट और गन्य की को निकिष्ट फसल बताये गया देखें चंदगुप्त मौर असोप मौर समराज जी की टाइम तक की बात हो रही कि अकाल नहीं पड़ा उसके बाल तो आप देखते हैं कई बाल अकाल पड़ा मौर काल में किरसी के साथ साथ उत्द्योग धंदों का भी विकास हुआ यानि की कहने का मतला है कि कुछ ऐसे भी उत्द्योग धंदे थे ब्यापार थे जिन पर केबल राज्य का ही अधिकार हुआ करता था जैसे सराव उत्द्योग या जहाज रानी अस्त सस्त नमक खानों एवं खुदाई से संबंदित जो सिक्का निर्माड इस अभी आपके किन का अधिकार था राज्य का था यादीश के अलाबा अन्न उत्द्योगों पर राज्य निजी लोगों का अधिकार था बस्तो उत्द्योग इसकाल का प्रमुक उत्द्योग था मदुरा, आ, परांतक, कलिंग, कासी, वंग, वत्स, महिस्मती, आधिवस्तो उत्द्योग के प्रमुकें थे समय बस्तोरों में रगाई करने वालों को रख तक और सिलाई करने वालों को तन्नु वाय कहा जाता था और सास्त में छह पिकार की मदिरा का भी उलेक मिलता है और इसके लिए राज द्वारा सुराध्यक्च की नियुक्ति होती थी इस काल में लोहे उद्वग और चरम उद्वग भी उननत दसा में था अच्छी अवस्था में था एक तरह से मौरकाल में आप देखेंगे ब्यापार वाडिंजी पर राज का बड़ा नियंतन हुआ करता था मापतवल का हर चौते माय राज की कर्मचारियों द्वारा निरिक्षन किया जाता था लापकी दर निश्चित थी जो देसी बस्तुमा पर 5 पिती सत थी और आयाति विक्री पर 10 पिती सत कर लिया जाता था बिक्री कर ना देने बाले के लिए मित्यु दंड का प्रावधन था तो आप समझे कि अगर ऐसी सुविधा आज की समय में हो तो आप सभी सोचे कि हर बैक्ती टेक्स भरेगा डरेगा ने आप देखते हैं कि आज की समय में क्या होता है कि आप लोग टेक्स ना भरिये और पकड़ जाईए तो आप देखें जितना आप लोगों को टेक्स भरना था उससे आप सोचे कि एक परसेंट में भी आप लोग छूट जाते है आराम से तो इसलिए अगर ऐसा हो जाए कि आप सोचे कि जब पकड़ाय आता है तो टेक्स की तुलना में दस गुना आधिक देना पड़े तो आराम से लोग कहेंगे कि चलिए टेक्स ही भल लेते हैं उससे अच्छा क्या है और उद्धोगों के विकास से ब्यापार का भी विकास हुआ जिसके नियंतन एवं नियदेशन के लिए ब्यापार विभाग की स्थापना हुए और इसे विभाग का सरवोच अधिकारी पनाद ध्यक छोता था मौरकाल में एक कठोर नियम था कि कोई भी विभापारी किसी भी पन्यवस्तू को उसके निर्माडे स्थल पर नहीं बैस सकता था और मौरकाल में विभापारी के समुहोग एवं काफीलों का उलेक मिलता था जिसका नेत सार्थ वा करता था इस समय आंत्रे के विभापार उन्ना तवस्ता में था कॉटल ने स्थलमाड़ों के अपिक्चा जलमारगों को आधिक महत्ता दी क्योंकि ये सुरक्षे देवं ब्यवसाद थे कॉटल ने उत्री मार्ग की तुला में दछ्री मार्ग को सेष्ट माना क्योंकि इस पर चमड़े और घोड़ों के अलावा सोना, चांदी, हीरा जैसे बहुंवल, रतनों की विपरापती होती थी बाहे ब्यापार आप देखेंगे सीरिया, मिस्स, चीन, चीन, पश्चिमेशिया के साथ होता था यानि कि आप देखें घरेलू ब्यापार तो हता ही, देश के अंदर, राज्य के अंदर तो हता ही था और बाहरी देशों से आप लोग एक देखेंगे कि बाहे ब्यापार भी करते थे इस समय पश्चिम भारत में पिसित बंदगार भारू कक्च था भडोच में और पूरी भारत में तामली भी भारस की खाड़ी में से ससकट नामक बंदगा भारती वस्तूओं का प्रमुक्यन था ब्यापार को और अधिक पृत्साहित करने के लिए मिस्तर नरिश टॉलमी फिला डेलफस निलाल सागर की तरपर वर नीस नामक बंदगा बनवाया हुआ था और ये फसलें अर्थसास्त और भूमी अर्थसास्त और बस्त केदार जायद इसमें आप देखेंगे गौस में खरीब को और हैमन रभी को कहते थे ठीक है नाम हो गए इंगे भूमी की बात करें तो अस्थात फैना घात ए जलोड मिट्टी वाली को परिवाहांत इससे चाह युक्त भूमी को को परियंत कुए के पास की भूमी को हरनी परियंत तालाप के पास की भूमी को ये बस्त हो गया आप उनी कपड़ा को पारवान पारिस्तौम उनी चाल को जौम रेस्मी बस्त को दुकुल चिकना बस्त को को से ये रेस्मी बस्त को कहते थे तो ये भी कई पूछ लेता है देखे इन्हें भी याद रखेगा पूछ लेगा कि परी इस तौम क्या होता था किस से समंदी था तो उनी साल से इस तरह की कुश्चन्स पूछ लेता है आपका फिर आप देखें कि मौर काल तक मुद्रा का फिचलन हो चुका था मुद्रा के निर्माड वो संचालन पर राज का इकादिकार होता था और इकादिकार का मतलब होता है कि एक छत राज उस पर दूसरे इकादिकार ही ना हो यह समाई की निश्चे सिक्के नहीं मिलते हैं जिसम त्वार्ण तौर से मौर। सास्कों का मौनएजा सकता है। तंदा प्य पर przy ख के मौरकाली से seven तोनी की भी मते थे ऑच्ञोあの वियर सी निर्मार्ट-वथार नित था और जिसे चिनित करने काLeft लच्छनाद्धाक्ष करता था खोट की जाच रोप दर्सक करता था यदी किसी बेक्ती के पास जाली सिक्टे पाय जाते थे थी तो उसकल आप लोग नोटों पर भी तो आरवाय जावनरकार्थ हस्ताक्षर देखते हैं ना उसी तरह से मोहर हुआ करते थी। तीन अर्ध बित्ताकर परवत, अर्ध चंद, लच्छनाद्यक्च दो पेकार की मुद्राइं जारी करता था, कोस प्रविस, राज्जस, बेतन और ब्यापार की लेंदेन में प्युक्त, और वेभारिक की बात करें तो सामान लेंदेन की मुद्रा होती थी, अगर हम लोग मोर समाज मौरिकाल के सहे भासा और साहित की अगर बात करें, तो इसमें आप देखी कि मौर काल में भासा लिपी और साहित का भी विकास हुआ, संस्कित पाली और प्राक्रित भासाओं के साथ ब्रह्मी, खरोष्टी, अर्माईग और ग्रीक लिपियों का विकास हो चुका था, असोक ने अपने अब लेक चार लिपी वो और प्राक्तिक भासाओं में उत्किन करवाए, इसमें प्राक्तिक को राजभासा का दर्जा था इस समय, कब मौरियों की समय प्राक्रित को राजभासा था, राजभासा का दर्बार था, ये देखी ऐसी भासा होती थी कि जन मानस जो होता था जनता होती थी वो आसानी से समझ पाती थी और आप सोची कि आसानी से जान पाएगे अब आप सोची कि ऐसे कोई भासाओं का उप्योकर ने लिए जिनकी आपकी जनता समझ नहीं ना पाए तो जनता जागरूख ही नहीं रहेगे संस्कित इस समय सिक्षित समधाय एवन सहित की भासा होती थी बेदांगों, ग्रह सूत्रों, धह्म सूत्रों, जैन सूत्रों त्रीपिटक, आदी महत्मून, गरंतों की रचाएं इसी काल में हुई पाड़नी का अश्टध्याई, कोटिलिका और साथ भास का सुपनवास, वद्धता मोगली पुत्त, तिस्का, कथावस्तू भद्ध बाहू का कल्बसूत इनसे भी कुश्टन्स पूछ लेता है, इन रचनाओं को याद रखना इनके लेकक को भी इस काल की महत्मून, रचनाएं हैं इस काल में सिक्षा गुरुकुलों में दी जाती थी यह भी राजिस्वयम अपनी तरफ से सिक्षा की विस्था नहीं करता था और आचारेयों और यहों पुरुवत्तों को आर्थिक सहायता ब्रह्मा दे दी जाती थी तक्छला बनारसोज्जन सिक्षा के प्रमुक्यन थे जहां धार्मिक सिक्षा की अत्रिक्त राजनीती सास्त धनुर विद्या चिकिस्था सास्त मंत विद्या इत्यादी की सिक्षा दी जाती थी सिल्फ संग विवसायक सिक्षा देते थे आप सोचे कि हमारे देश में बहुत पहले से राजनीती सिक्षा देने लगी तो आप लोग कोई कहे कि चिकिस्सा के बारे में बात होने लगी थी तो हम लोग कहीं पीछे नहीं थे लोग अगर कोई कहे आप से तो आप लोग बता सकते हैं कि असोक और आप देखें चंदगुप मौर, मौर समराज्य के टाइम से ही हो गई थी इस तरह की सिक्षा, कला ये वं साहित की बात करें, तो राज की ये कला, लोग कला, इसमें राजपरद, स्तूप, इस्तम गोहाएं, और पासान मूर्ती, पासान वेदी काएं, और इसमें लोग कला में देखेंगे ये ये चिडियों की मूर्तिया, मेड मूर्तिया, मैदभान, मुहरें, इत्यादी, डॉक्टर बी ये इसमें ने लिखा है, कि संसार के किसी भी, किसी भी देश में मौर कालीन, सुंदर कलाक्तियां, सदिस, उधारन मिलना असब्बा हो है, यानि कि डॉक्टर भी ये इसमत कहते हैं, कि संसार के किसी भी देश में मौर काल जैसे सुंदरा कलाक्तियां नहीं मिलना मिल सकते हैं, या मिलना बड़ी मुस्किल है, मौर कालीन पाठलीपुत का राजपरसाथ तथा पठना, कि समीब बुलंदी बाग का 150 फिट लंबी लकडी की प राप्त हुए, कलाकी तिहास कि ये सिपका मत इसलिए भी है, क्योंकि सेयोग का एक से कला निर्मार्ण के छेत में पासान का प्रयोग सुरू हुआ, इसकाल में सरपितम घेरिदार कुमों का साक्ष मिलता है, जो मूलता फन्नी दार इटों से निर्मित होते थे, चौतरी सता भवन की संघ्या दी गई है, यह ऐसा भवन असी परस्तर इस्थमों पटिका है, इसकी लंबाई करीब आप देखेंगे 140 फिट और उचाइस 120 फिट है, इसका फरुज एबं छत लकडी का बना हुआ था, और भवन की स्थम बलुआ पत्तरों के बने हुए थे, और उन पर च इडिया, यानि की 3 किलो मीटर लंब चोड़ा था, और जिसमें 4 और खाई थी, नगरों के 4 और लकडी का बना रक्षा पिराची था, जिसमें आप देखेंगे 570 बुर्ज, 64 द्वार थे, राजपैसाद के नगर के मद्द उध्यानों से घरा हुआ होता था, तो इस समय 30 से बना से जाते थे, यह आपके सामने दिखाई दे रहा है, लोहिया, मापकरी लोरिया, नंदरगर की सिंग सीस है, देख देखिए उपर आप लोगों को सिर देखने को मिलेगा, और यह आपको देख रहा होगा, बराबर की गुफाएं हैं, और आपके छित में भी आप द सारनात का सिंग सीस है, मौर्ग कालीन बास्तुकला की सर्वोत किष्ट नवूने स्थम है, और जिनका विसत बर्डन फायान और हैंसंग ने किया है, असो के स्थम मिर्जापो जिले में चुनार की खानों मतरा की पहाडियों से मगाय जाते थे, और जुम्ब उल्ता एकास मे इस थमों की लंबाई 35 पिट से लेकर 50 पिट और बजन इसका 50 तन होता था, इस सतंत रूप से बिना किसी सहारी के खुले मैदान में स्थापित होते थे, असो के इस थमों की अगर विसिस्ताओं की अगर बात करनी हैं आप लोगों को, तो यह खुले मैदान में निर्मित हो इस थमों में मात 15 ही सुरक्षे थे हैं, बाकी आप देखें, नश्ट हो चुके हैं, एक लंबा समय हो चुका है, आप सभी जानते हैं, फिर आप देखें कि बहुत परमपरा की अनुसार, असोक ने साथ इस्थानों के बद्धा उसेस के सहारे, 34,000 जार इस्तूपों का निर इस्तूप का जनम हुआ, सांची का आप लोग ने सुना होगा, सारनात, तक्छिला, भरोत, आदी के इस्तूप मौर काली नहीं हैं, लेकिन उपलब्द अवसेसों में दो ही महत्वों हैं, सारनात और तक्छिला, इस्तित धरम, राजी का इस्तूप और सांची का महा इसका निर्माण इंटों के त्वारा असोग के काल में हुआ, और तता समर्धन, परिवर्धन, सुंग काल में हुआ, इस्तूप की बेदी का साधी है और इसमें बुद्ध के इस्तूप में आप जिसकी बेदी का अलंकिट है, असोग कालीन, दस धरम पिरचारकों के नाम उ सर्वोस्तकिष्ट नबूने असो किस्तमों को मंदित करने वाली पसुव आगतिया है और उनके अनुद्किष्ट नबूनों में उरिसा की धोली चट्टान को काटकर निदि में हाती की आखिती कालसी में एक चट्टान परहाती का चित जिसके पैरों के मद्द ब्रहमी लिफी में गर्ज तमे में सब्द उत्कीन है मौर्कालीन पासांड बेडिकाओं में बोग गया सार्नाट, पाथली पुत, सांची की पासांड बेडिकाएं पिर्मोक हैं आप देखें कि मौर काल में राज्किये कला के अत्रिक सुतंत रूप से लोग कला का भी विकास हुआ है जिसमें ततकालेन सामाजिक एवं धार्मिक जीवन की जलक दिखती है लोग कला के अंतरक्रत यक्षणी की मूर्तियां मिट्टी के सुंदर वरतन मूर्तियां एवं खिलोने महत्कूर है मेंदभानों पर भी पर की लकानी जाती है और विशाल आकारीपर की तरास करिए बनाईगी यक्षच vatास की की पितिमाई लोग धर्म का अधार पिस्थ्त करती है ब्रहमण बहुत अब आप बात आती है कि देखिए जो आपका मौर समराज था इसमें धार्मिक जीवन किस तरह का था तो मौर धार्मिक सहजणूता का काल था यानि कि आप देखिए कि यह नोंने किसी के धरम के साथ भेदभाव नहीं किया सभी को अपने धरम को मानने की सुविधा दी गई ए तो यह अभी आप लोग याद रखिएगा और सभी धाव लंबी अपना अपना धरम सुतंत रूप से मानते थे असोक अपने साथवी सिलालेक में तीन मुख संपदायों का उले करता है ब्रहमण अजीपक और निर्ग्रंत मैगस्तनीच के बढ़रन से भी ततकालीन समाज मे बहुत देवी देवताओं की पूजा की जाती थी उचिक बैड़ों में ब्रहमा धरम का बोलबाला था अपने आरंवी काल में चंदगुप्त वो और ब्रहमण धरमानवाई था और तथा बिंदुसार और असोक ने अने ब्रहमणों का एक साथ समान भी किया अर्थ सास्त मे सवीता अगनी आदी की पूजा कउलेग भी मिलता है ब्रहमणों का एक बर्ग सेवन सन्यासियों का भी होता था जिसे मैगस्तनीज ने संभलित रूप से दासने कहा है गरस्त जीवन गरस्त लोग बलिदान करने उमिर्थकों का सराध करने के लिए ब्रहमणों को नेक्त करत गोहाओं का निर्मार्वी कराय था इस समय भक्ती संपदाय का भी उदय हो चुका था मैगस्तिनी स्वयम कहता है कि मत्रा एहराक के लिए वासुदे की उपासक का पिधान किन्त था उसने डियो नीसस सिभ की उपासना का भी उले किया मौरकाल में बरमर धर्म के बाहिपक्ष क साथ साथ अध्यात्मिक पक्ष का भी विकास हुआ देवताओं के सहयुगियां के रूम में यक्यक्षी की भी पूजा होती थी बैक्ष पूजा नांग पूजा भी पिछले थी समय अनेक स्थल तीर्थ केंद के रूम में विख्यात हो चुके थे क्या हो चुके थे विख्य के पिर्यासों से इस धर्म को राच्किय सरक्षन मिला जिसके कारण इस धर्म का विदेसों में प्रिचात पिसार भी हुआ बहुत संग में मद्भेद दूर करने के लिए असोख ने तितिय बहुत संगती का आयोजन भी करवाया था संग में फूट डालने वालों के असोख ने दंड की वर्स था किती जिसकी पुष्टी साची और सारनात को संभी की लगू इस थमो लेकों में मिलती है अपने भापरू या बिराट की लगू सिलालेक में असोख ने बहुत धम संग में अपनी आस्था पेगट की असोख ने अपने अभिसे के बीस में बर्स लुम्बनी की यात्रा की जहां उसने कराधान को गटा कर एक आठवा कर दिया था भाग धार्मिक कर समात कर दिया था सभी मौर सासकों ने धार्मिक सर्टनाते की नीती अपनाई परवर्ती सासकों में साली सोक, साली सोक सोभग सेन भी बहुत धर्वनाई था और इसने आप देखें और उसने भी असोक के समान धम विजय का सहारा भी लिया तो ये भी याद रखिएगा फ़र आप देखेंगे कि जयन धरम आता है ततकाली समाज में निरगरंथी लोग जयन धरम नवाई के रूम में जान जाते थे जनने मैगस्थिनीज ने नगन साधू के रूम में उलेखित किया है जो आप देखते हैं कपड़े नहीं पहनते हैं आज भी आप लोग देखते है असोक के पूर्व जैन धरम एक प्रभावी धरम था और चंदगुप्त मौर जैन मतावलं भी था यागिपी भदबावु से प्रभावित होकर उसने जैन धरम सुईकार कर लिया था और तदा भी अपने धरमिक विश्वासों को प्रिज्या पर थोपने का प्रयास नहीं किया था इसने धरमिक सहुट ब्राथे की नीती अपनाई थी चंदगुप्त मौर के काल में ही जैन धरम दो संपदाय में विवक्त हो गया था और चंदगुप्त के सासन के अंतिम काल में बारे वर्सों का भी सन अकाल भी पड़ा था इस प्राक्तिक पिरकोप से दुखी होकर चंदगुप्त ने राज जित्याग दिया था और भद्ध भागु के साथ सेवर वेल गुला मैसूर चला गया था जो जैन अभी भी मगद में रह रहे हैं उन्होंने इस थूल बद्ध को अपना नेता सुईकार कर लिया और सुईतामबर कहलाए और दिवववदान के अनुसार असोक के समय निरगरंथी लोग उतरी बंगाल के पुन वर्धन नामकिस्थान पर निवास करते थे फिर बात आती है कि जो असोक के उतराधी कारी हुए एकमजोर हुए और मौर समराज का पतन हो गया तो बहुत गरंतों की अगर हम लोग बात मानें तो बहुत गरंतों से ग्याद होता है कि अपने सासन के अंतिम दिनों में असोक नामत का ही सासक बना रहा और असक द्वारा तुरस रक्षीता का प्रभाव भी दरबार में अधिक बढ़ गया था और असोक का एक अविलेक इसी रानी के नाम से जारी किया गया था वह संप्रेती की साहता कर रही थी फिर आप देखेंगे 232 इसापुर में असोक की मित्यू के बाद ही मौ समराज के बुरे दिन आरम हो जाते हैं और असोक के जितने भी उत्तर अधिकारी हुए बे आयोग और कमजोर निकले थे आज भी आप अपनी राजनीती में देखते हैं अव्देश की ये बड़े बड़े राजना निताओं को देखा है उनकी जो भी संताने हुई उन्होंने किस तरह से अपने बाप दादाओं का नाम डुबा दिया तो ये निके साथ भी ऐसा ही हुआ उसने आपसी पिती दोयनिता भी थी और इस कारण मौर समराज का विभाजन हो गया इसी समय भारत पर इयाबन आकमण का दूसरा दोर प्यारम हो गया और जिसने समराज को अतिधिक छती पहुँचाई और अधिकारी सुतंत होने लगे इस परिष्थिती में 187 इसापूर में सेनापती पुसमुत्वसंगने पुसमित्वसंगने अंति مौर समराट ब्रह दत्त की हत्या का सत्ता स्वयम हातों में ले लिए और मौर सासन अब समाप्त हो गया मौर gebaut काल घतम हो जाता है आप कोई सवाल हो तो आप बता सकते हैं और अंगली क्लास में हम लोग मौरे עथथ काल के बारे में बात करेंगे उस पर भी हम विस्तार से अध्यन करेंगे आप लोगों को परेसान नहीं होना है बस आपको पढ़ना है और आपके जो सवाल है उसे आपको बताना है क्या करना है बताना है ठीक है चलिए हम लोग मिलते हैं आप लोग इंजवाई करते रहिए